Congress के वरिष्ठ नेता nand kumar sai हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। ये जो नतीजे निकले इनको लेकर क्या कहेंगे आप?
ये नतीजा तो आश्चर्यजनक है और समझ से भी परे है जो रिजल्ट आया है। सामान्यतः हम बहुत सारे चुनाव को देखे हैं, उसमें एक संभावनाएँ दिखती हैं, क्या होने वाला है, पब्लिक क्या कह रही है, कार्यकर्ता क्या सोच रहे हैं, ये दिखाई पड़ता है। अब जब चुनाव होता है तब रिजल्ट आता है, लगभग उस चिंतन, उस विचार, उस व्यवहार के इर्द गिर्द उसका रिजल्ट आता है। ये पहला चुनाव है जिसमें दूर दूर तक कहीं इस तरह की स्थितियाँ थी नहीं। और आश्चर्यजनक विषय यह है कि अलग अलग बूथों में कुछ रिजल्ट आए हैं। वो जो कुछ बीएसपी वालों का मामला है, वो पता ही नहीं जो वोट दिया वो भी कहाँ चला गया। फिर आप एक आप देख लीजिए, हमारे अपना सरगुजा संभाग में टोटल चौदह सीट है, एक सीट इधर उधर नहीं हुआ, एक चौदह के चौदह सब <laughs> माने बीजेपी को चले गए। ये कहीं से विश्वसनीय लगता नहीं है। इसलिए क्या मामला है, ये किस तरह का विषय है, इस पर चिंतन होना चाहिए, इस पर विचार होना चाहिए। और उसके बाद में ये जो चुनाव हुए हैं तीन राज्यों का, ये इस पर चिंतन हो कि कैसे हुआ है इसका, ये इस तरह की संभावनाएँ बन सकती है क्या कि एक तरफा सारा, एक पार्टी को सारा रिजल्ट चला जाए, ये कैसे हो सकता है। मैं समझता हूँ इस विषय पर बहुत गंभीर चिंतन करने की जरूरत है। और आगे इस विषय, चूंकि लोकसभा का चुनाव है, उसके पहले यही परिस्थिति न लोकसभा में उत्पन्न हो जाए, इसको ध्यान में रख करके कांग्रेस पार्टी को मैं समझता हूं, अब बड़े नेता हैं, हम उनकी बैठक भी होने वाली है, उस पर गंभीरता से चिंतन करना चाहिए कि आगे की रणनीति क्या हो।
तो ईवीएम पे आप सवाल उठा रहे हैं?
नहीं, ईवीएम ने किया है कि क्या किया है, क्योंकि मशीन का उपयोग पश्चिम के देश नहीं करते। मैंने सुना है कि जर्मनी में इसका निर्माण हुआ था, लेकिन जर्मनी में, अमेरिका में, इधर तो होता नहीं है। तो कहीं मशीन का करामात है कि क्या है, ये विचार करके, चिंतन करके कोई रणनीति पर पहुंचेंगे, कोई बातचीत होगी तभी ये समझ में आएगा।
मतलब कांग्रेस को आपको लगता है कि अगर उनको डाउट है ईवीएम को लेकर तो आगे लड़ाई लड़नी चाहिए, ईवीएम को लेकर?
लड़नी चाहिए। मुझे लगता है कि अगर उसमें इस तरह की स्थिति है तो निश्चित ये लड़ाई लड़नी चाहिए। और ये लड़ाई माने लोकसभा चुनाव के पहले ये लड़ाई प्रारंभ हो जाना चाहिए, ताकि आने वाले समय में लोकसभा में ये जो लड़ाई है या जो चिंतन चाहते हैं हम, जिस दिशा में माने चुनाव की प्रक्रिया को, तरीके को ले जाना चाहते हैं, वो दिखाई पड़ जाए।
जी।
हाँ।
तो सर, वो बीजेपी तो ये भी कह सकती है कि कांग्रेस के लोग भी जीते हैं, तो आप क्या उनको कहना चाहेंगे कि अगर मान लीजिए आपको ईवीएम को लेकर डाउट होता है तो क्या उन्हें कोई एक्शन लेना चाहिए जो जीते हैं?
देखिए, जो जीते हैं, कुछ लोग जीते होंगे, कुछ लोग हारे होंगे, वो दोनों प्रकार की होती है। लेकिन जो किसी तरह का इस तरह का कोई चालाकी करना चाहते हैं, वो कोई संभावना छोड़ते नहीं है। वो सारी प्रक्रिया इस तरह से करते हैं कि हम वहां जीत गए तो ये हार गए तो इसको आप प्रश्न खड़ा कर दे रहे हैं। ये सारी बातें उनकी तरफ से हो सकती है।
मेरा समग्र विषय पर है, आम जनता में जो चिंतन था, जो विचार था, जैसा सोच रहे थे कि आने वाले चुनाव में इस तरह की स्थिति हो सकती है, चुनाव में ये हार सकते हैं, ये जीत सकते हैं, इतनी सीटें, ऐसा चर्चा तो चलते रहता है ना। उसके ठीक विपरीत जो रिजल्ट आया है उस विषय पर चिंतन करने के लिए ईवीएम की मशीन कोई विषय हो सकता है, न भी हो सकता हो, लेकिन कैसे ये हुआ है इसके तह में जाने की कोशिश तो करनी ही चाहिए।
अगर कोई ऐसा डाउट होता है तो आपको लगता है कि जो कांग्रेस से जीते उन्हें छोड़ देना चाहिए, जीत को नहीं स्वीकार करना चाहिए? आप नहीं मानेंगे?
नहीं, लड़ाई लड़नी है तो कोई ना कोई रास्ता तो तय करना पड़ेगा, कोई प्रक्रिया तय करनी पड़ेगी, कैसे लड़ें।
इस्तीफा इस्तीफा देने की भी सजेशन देंगे क्या आप फिर कि हम नहीं मानते इस नतीजे को?
नहीं, अगर अगर मान लो नतीजा नहीं मान रहे हैं तो उस नतीजे से दूर दूर तक लेना देना कैसे रहेगा? और लड़ाई आपको लड़नी है ना, कोई रास्ता, कोई तय प्रक्रिया या कोई शुरुआत आपको कहीं से करनी पड़ेगी, तब वो लड़ाई आगे बढ़ेगा।
छोड़ना पड़ेगा।
हो सकता है ऐसा किया जाना चाहिए। मैं अपना व्यक्तिगत मत है, वो तो पार्टी तय करेगी।
जी।
हाँ।
तो ये nand kumar sai और उनका कहना है कि ईवीएम पे कहीं ना कहीं सवाल उठते हैं और उसकी जांच होनी चाहिए, और अगर कहीं भी डाउट होता है तो कांग्रेस को भी इस स्ट्रेटेजी पे चलना चाहिए कि ईवीएम के को लेकर सड़क पर उतना उतरना चाहिए ताकि आने वाले समय में लोकसभा चुनाव है और आ, फिर लोकसभा चुनाव जो है वो फेयर तरीके से हो सके, उनका कहना है। और उनका ये भी कहना है कि अगर ईवीएम को लेकर अगर चीजें क्लियर होती है कहीं से, पार्टी लेवल पे भी अगर चीजें क्लियर होती है, तो जो लोग चुनाव जीते हैं उसको जो कांग्रेस के लोग हैं उन्हें नतीजे नहीं मानने चाहिए और चाहे तो वो अपना कोई कड़ा एक्शन लेना चाहिए या तो अपनी जीत को स्वीकार न करें और आगे लड़ाई में पार्टी का साथ दें। बहरहाल देखना यह है कि जो मंथन होगा दिल्ली में उसमें किस तरह से चीजें सामने आकर होकर आती हैं और क्या ईवीएम को लेकर जिस तरह से अब कांग्रेस के बयान सामने आ रहे हैं, दिग्विजय सिंह जो है उन्होंने भी शिकायत की है, याचिका दायर की है, तो आगे क्या ईवीएम को लेकर लड़ाई आगे कांग्रेस लड़ती है और उसको लेकर सड़क पर उतरती है। कैमरा पर्सन इमरान के साथ ममता लांजेवार, News18 Chhattisgarh, रायपुर।